अब यहाँ पे जो हो रहा है ना, इसे बोलते हैं यार पेले कोई और और लूटे कोई और। उन बंदों की पेटी मैंने बनाई वहाँ पे जाके और लूट कोई और ही रहा है। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरा न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg the mobile game play video में। और यार इस मैच में किल के साथ साथ तुम्हारे भाई की लूट तक चोरी करने की कोशिश होगी। अब देखो किल और लूट ऐसी चीज है जब चोरी हो जाए यार दुख बहुत होता है और गुस्सा भी बहुत आता है। और उतरते ही तुम्हारा भाई गोली बर्बाद करने में लग जाता है। मतलब यार बंदे क्या करते हैं, नीचे उतरते हैं, गन लूटते हैं, ठीपी पी लेते हैं और तभी गोली चलाते हैं जब बंदा ठिले। मैं यहाँ पे उल्टे ही सीन कर रहा हूं, वो बंदा अभी तक हवा में है, टोमी गन से मैं कुछ नहीं उखाड़ पाऊंगा उसका, फिर भी बर्बाद कर दी थी इस गोली। और कम से कम 60 गोली बर्बाद करने के बाद मैं एक बंदा नॉक करता हूं। पेटी भी नहीं बनी है, नॉक ही किया है अभी। तो वो नॉक होके नीचे कहीं गिर जाता है और यहां पे मैं पेटी बनाने के लिए आ ही रहा होता हूं कि यार उसके टीममेट के फुटी स्टेप आने लग जाते हैं। अब सीन देखो यार, हेलमेट और बेस्ट के नाम पे मेरे पे कद्दू कुछ नहीं पड़ा है, ये सस्ती टोपी है मेरे सर पे और यहां आगे पे ही तीन तीन बंदे बैठे पड़े हैं। तो यहां पे मुझे क्या करना चाहिए, भाग लेना चाहिए, लूट के वापस आना चाहिए। मैं क्या करता हूं, तीनों को पेलने की कोशिश। और यहाँ पे बगैर हेलमेट और बगैर वेस्ट के मैं पूरी स्क्वाड को निपटा देता हूं। जो भी हुआ तुक्के में हुआ। मतलब देखो ये दो बंदे तो फिर भी ठीक थे, लेकिन वो जो बंदा ऊपर खड़ा था कंटेनर के, भाई उस पे मेरे ख्याल से सिर्फ एक कट्टा या कोई सस्ती पिस्तौल पड़ी थी। उसके बाद भी बंदा इतनी चौड़ में था कि यार आगे बढ़ ही जा रहा है, मेरे सर के ऊपर चढ़ गया है। खैर इन तीनों को पेल दिया, चार किल हो चुके हैं यहाँ पे और आगे जा रहा हूं और आगे बंदा भगते हुए दिखता है। पहले मुझे लगता है यार ये बॉट होगा, लेकिन मैं बहुत गलत होता हूं। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं gaming घर ऐप की, जिसमें आप pubg, कॉल ऑफ ड्यूटी और लूडो के कई सारे टूर्नामेंट्स खेल सकते हैं। और ये एक पहला ऐसा ऐप है जिसमें आप टीडीएम्स के टूर्नामेंट खेल सकते हो और अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें डेली फ्री टूर्नामेंट्स होते हैं, तो आपको एंटर करने के लिए कुछ नहीं देना और आपको जीतने पे प्राइज मनी मिलता है। और इस ऐप में पर किल जो आपको पैसे मिलते हैं वो भी काफी ज्यादा हाई है, तो आप अपनी एंट्री फीस एक किल में ही ऑलमोस्ट कवर कर लोगे। साथ ही साथ इसमें आपको मिलता है रेफर एंड अर्न का फीचर, तो आप अपने दोस्तों को इनवाइट करके भी इसमें पैसे अर्न कर सकते हो। और इसमें हर संडे रॉयल पास का गिव अवे होता है, तो यार आपको हर संडे रॉयल पास जीतने का भी मौका मिलेगा। और जो भी आप कॉइन इस पे अर्न करते हो वो मनी में कन्वर्ट होके आप विड्रॉ कर सकते हो। और पैसे विड्रॉ करना भी बहुत आसान है, आप पेटीएम या गूगल पे से पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो इस ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी और आईओएस यूजर gaming घर के इंस्टा अकाउंट के थ्रू रजिस्टर कर सकते हैं। और ये बंदा ओपन में क्या करने को भग रहा था यार, मेरे समझ के बिल्कुल पार है। मुझे क्या लगता है कि ठीक है यार, एक ही बंदा होगा, पेल दिया उसे, आगे बढ़ते हैं। और आगे जाके पूरी टीम होती है भाई की बैठी हुई। और ये दोनों बंदे भगते हुए अपने टीममेट का बदला लेने आ रहे होते हैं। अब दोनों की पेटी बनेगी। अब यहाँ पे आया मैं ये सोच के था कि यार वो अकेला बंदा होगा, पेल चुका हूं मैं उसे। यहाँ पे आके पता चलता है कि तीन तीन बंदे अभी भी जिंदा थे, लेकिन देखो मैं धैड़ पैड़ पीक करता हूँ और तीनों को निपटा देता हूँ। खैर इसके बाद जोड़ तो खाली हो जाता है, लेकिन यार रोजॉक बचा हुआ है अभी, और रोजॉक में बंदे भी मिलते हैं। मतलब काफी टाइम बाद मेरे ख्याल से ऐसा हुआ है कि मैं यहाँ पे आया हूँ और यहाँ के बंदे मिले हैं। इस सीजन यार अजीब से ही सीन हो रहे हैं।
और को बेल रहा गाड़ी आ गई।
अब वहां मैं दूर बंदे पेल रहा हूं और यहां कोई भगने की कोशिश कर रहा है।
अबे भाई तू ये क्यों देख रहा है नीचे?
Enemies ahead!
और यहाँ पे मेरा सस्ता स्प्रे हजार गुना ज्यादा सस्ता हो जाता है। एक तो मेरे पे चार एक्स पड़ा है जो कि मैं बहुत ही ज्यादा कम चलाता हूं, जब मजबूरी हो तभी चलाना पड़ता है। ऊपर से एम फोर में सप्रेसर लग रखा है और किल भी चोरी हो चुकी है मेरी।
दिखा दिखा है मुझे पर स्कोप ही नहीं है किससे मारूं वहां बंदे। गाड़ी आ गई। चल।
अब यहां हम मुंह के सामने गाड़ी रोक के फाइट ले रहे हैं और उधर स्कूल से कोई मिनी चौदह पटकाया जा रहा है। और जहां तक मुझे पता है उसी ने मेरी किल भी चुरा ली है और हमारी गाड़ी भी फंस चुकी है यहाँ पे दोनों।
और pubg ऐसा गेम है जिसमें यार कोई भी चीज कहीं पे भी घुस जाती है। यहाँ कभी गाड़ी के अंदर गाड़ी घुस रखी है, कभी बंदे के अंदर गाड़ी घुस जाती है, कभी घर के अंदर गाड़ी घुस जाती है। खैर जो भी हो, बड़ी मुश्किल से एक गाड़ी हम निकाल लेते हैं और दूसरी की तो ऐसी तैसी हो रखी है। और यार मैं जा रहा हूं अपनी किल का बदला लेने, क्योंकि यार बदला नहीं लिया तो केडी कैसे बढ़ेगी। और इस बंदे का ये जो एम सात छह दो का स्प्रे है ना भाई, ये बहुत अलग लेवल पे होता है। बंदा एक ही गोली पेलता है, सीधा सर पे लगती है। मेरी हेल्थ की ऐसी तैसी हो चुकी है। खैर यहाँ पे नेट नूट भी आता है, गाड़ी भी फट चुकी है अपनी ये वाली। और देखो गाड़ी फटने से दिक्कतें कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। अब देखो जोन कैसे जाएंगे, रस कैसे करेंगे अंधा। खैर गाड़ी फट गई, मेरे को ज्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि यार किल तो मिलेगी। और देखो आखिरकार मुझे बस किल ही चाहिए जिंदगी में, है ना। तो ये लोग अंदर बैठे होते, मैं बोलता हूँ ठीक है यार गाड़ी फोड़ ली फोड़ लो, हमें किल करने दो बस। मैं स्कूल के अंदर तक पहुंचता हूं भैया, नामो निशान गायब बंदों का, कोई नहीं दिख रहा इधर पे। यहाँ पे दो तीन बंदे मिनी मुनी न जाने क्या क्या पटका रहे थे। जब तक यहाँ पे पहुंचता हूं मैं, जब तक अंदर घुसता हूं, बंदे गायब हो चुके होते हैं। खैर उसके बाद मैं यहाँ से जा रहा होता हूं वापस वो जो एक फूटी गाड़ी थी उसको लेने के लिए। लेकिन यहाँ पे जब मैं जा रहा होता हूं ना, मुझे एक बहुत ही गलत चीज देखने को मिलती है। देखो यार आप,
सामने।
Enemies ahead!
इसमें गाड़ी के पास।
अब यहाँ पे जो हो रहा है ना, इसे बोलते हैं यार पेले कोई और और लूटे कोई और। उन बंदों की पेटी मैंने बनाई वहां पे जाके और लूट कोई और ही रहा है। और यहाँ पे मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन इस मैच में हर किसी को मेरे से ही चोरी करनी है। एक बंदे ने मिनी चौदह से मेरी किल चोरी कर दी, अब यहाँ पे ये लोग लूट चोरी कर रहे हैं। तो देखो यार किल वाले तो बच के भग गए, लेकिन यार ये जो लूट चोरी कर रहे हैं ना, इनकी पेटी सौ प्रतिशत बनाएंगे हम।
नहीं नहीं नहीं। और भी है। एक और लौंडा है शायद फिर तो।
और यार ये तो वही बंदा है जिसको मैंने दूर से नॉक किया था। इसका मतलब कोई ना कोई रिवाइव देके बैठा हुआ है इधर। अब एक आखिरी बंदा इनका बचा होता है तो उन्हें पेलने के लिए मैं घर के अंदर घुस जाता हूं। घर पे तो होते नहीं भाई, इसलिए मैं छत पे जाता हूं और ऊपर से देखूंगा।
और यार मानो या ना मानो ये बंदा एक खतरनाक नेट करने वाला था। हम लोग क्या करते हैं, मेरे जैसे बंदे भैया जिनके नेट बहुत ही सस्ते हैं वो नेट उठाते हैं और दे पत्थर की तरफ घरों के अंदर डालते रहते हैं, लेकिन ये भाई नेट को कुक्का करके फेंक रहे थे। मतलब यार बिल्कुल हाथ में रखा था कि यार जाए और सीधा फटे, लेकिन मैं देख लेता हूं और भाई की पेटी बन जाती है। खैर रुझोक के बाद मैं इधर आता हूं और इधर पूरी स्क्वाड मिल जाती है हमको।
सामने वाले छत पे है। नेट आ गया।
अब देखो यार, एक तो मेरे नेट ऐसे ही बहुत सस्ते हैं, ऊपर से ये बंदा चाहता तक नहीं है कि यार मैं नेट करूं। मैं नेट खींच के बैठा ही था कि यार भाई प्री फायर देने लग जाते हैं। मतलब देखो मैं अकेला बंदा नहीं हूं जो यार गोली बहुत बर्बाद करता है, ये लोग भी दबा के चला रहे होते हैं, बस फर्क इतना है कि उसके प्री फायर से कुछ फर्क पड़ा हमको। लेकिन यार जब मैं प्री फायर करता हूं कोई कुछ नहीं होता है। खैर एक बंदा इनका भग के राइट में आ रहा होता है, उस भाई की तो वहीं पे पकड़ के पेटी बन जाती है। और क्योंकि दरवाजे से तो ये करने नहीं दे रहे नेट, तो बाहर ही जाना पड़ेगा। और जैसा कि मैं कह ही रहा था, 40 गोली चलाई यहाँ पे, उसमें से बस एक गोली लगती है बंदे के, और ना वो नॉक होता है ना ही कुछ। खैर यहाँ पे 40 गोली तो बर्बाद कर दी, अब एक नेट भी बर्बाद कर देता हूँ। क्या जा रहा है यार, बैग खाली तो होगा कम से कम। खैर वो लोग वहां पे बैठे रहते हैं और हम लोग इधर पे बैठे रहते हैं। मैं बोलता हूँ यार ऐसे तो बैठे बैठे गेम चला जाएगा, वीडियो कैसे बनेगी। तो मैं इस घर पे आता हूँ और यहाँ से कुछ करने की कोशिश करता हूँ।
और यहाँ पे आने से कम से कम गेम थोड़ा आगे तो बढ़ा, कम से कम दो बंदे नोक तो हुए। तो मैं धैड़ पैड आके स्मोक वगैरह बनाता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता यार अंधा रस करते टाइम मेरी रास्ते में ही पेटी बन जाए। वैसे भी वो बंदा रिवाइव रिवाइव खेला होगा, तो हाँ टाइम आ गया है घर के अंदर घुस के पेलने का। और यार एम सात छह दो मेरे पे भी पड़ी है। और आखिरकार कई घंटों बाद जाके ये चारों बंदे ठिलते हैं। मतलब यार मैंने यहाँ पे वीडियो में काट कूट के दिखाया, लेकिन सही बता रहा हूँ बहुत टाइम लग गया इन्हें पेलने में। और देखते ही देखते जोन भी आ चुका होता है और जोन बहुत छोटा हो चुका होता है। खैर यार पेला है तो लूटना तो पड़ेगा, नहीं तो यार कोई और आएगा और चोरी करके चल देगा लूट।
एट एक्स था तो था। देखा नहीं। हाँ पता देखा मैंने।
खैर यहाँ पे मैं थोड़ी गोली और बर्बाद करूंगा, क्योंकि देखो अभी तो लूट की कमी भी नहीं है, बर्बाद दबा के कर सकता हूं। तो वो ऊपर स्मोक बना के लड़ाई लुड़ाई कर रहे हैं, गाड़ी फटी पड़ी है ऊपर पे। और देखो यार जोन आने वाला है और अभी तक मैं इतना मगन हूं लड़ाई में कि मैंने ये तक नहीं देखा है कि यार जोन बना किधर है। बहुत गलत जोन बना होता है। और यहाँ पे मैं देखता हूं कि यार दो बंदे एक ही बाइक पे बैठ के भगने की तैयारी में हैं। मैं बोलता हूं यार वो तो भग गए, मैं रुक के क्या करूंगा इधर। हम लोग धैड़ पैड़ गाड़ी लाते हैं, जो भी लूटना था लूट चुके हैं। अब गाड़ी से मैं आगे ये सोच के जा रहा हूं कि यार बंदे भग जाएंगे, पकड़ना पड़ेगा, लेकिन कुछ और ही सीन चल रहे हैं यहाँ।
यहीं पे रुके हैं फिर।
और यार मैं हमेशा यही सोचता था कि मैं एक बहुत ज़्यादा ढीठ बंदा हूं, लेकिन यहाँ पे मैं हार जाता हूं ढीठता पे, क्योंकि ये लोग यार जोन आने वाला है, ये लोग अभी भी लड़ाई कर रहे हैं और बंदा कौन सी गन चला रहा है, एम सोलह ए चार। खैर जो भी हो, यहाँ पे मैं आके ब्रिज ब्रिज में रुक जाता हूँ और उनका इंतजार कर रहा हूँ, क्योंकि वो लोग पीछे ही हैं अभी तक।
बंदा आगे
और ये गिल्ली सूट वाला बंदा ब्रिज ब्लॉक कर रहा था या ब्रिज कैंप, मेरे समझ के बिल्कुल पार है। मतलब बंदा पीक करके खड़ा था, मेरे ख्याल से स्नाइपर होगी भाई पे, सर पे एम लगाने की कोशिश, लेकिन तब तक यार पेटी बन जाती है। खैर यहाँ पे मैं थोड़ी देर और रुकता हूँ क्योंकि मुझे जोन से ठिलते हुए कोई दिखता नहीं। और देखो जोन से नहीं ठिले तो यार बंदे पक्का पक्का आने वाले हैं यहाँ पे, और आते भी हैं।
राइट साइड पे
और इस बार तुम्हारा भाई गोली बिल्कुल बर्बाद नहीं करता। मेरे ख्याल से मैं 15-16 गोली चलाता हूं और दोनों बंदे ठिल जाते हैं। यही वो बंदे थे यार जो चौड़ में मेरे ख्याल से एम सोलह ए चार चला रहे थे। खैर इनको भी पेला था तो हाँ उन्हें भी लूटता हूं मैं, क्योंकि देखो अगर ऐसे ही पड़ी रहे लूट तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब कोई और लूट चोरी करके चल दे तब मन करता है यार हर चीज लूट के रख लो बिल्कुल ही।
बहुत सारा
और ये वाला जोन काफी दिनों बाद बन रहा है, मतलब इस जोन में किसी ने ब्रिज कैंप लगा दिया ना यार, उसकी जन्मों जन्मों की केडी इसी मैच में बढ़ जाती। खैर यहां पे मैं आ चुका हूं और इन छोटे छोटे घरों पे टोटल 3 बंदे बैठे होते हैं। और वो बेचारा बंदा मेरे ख्याल से हजारों मीटर तैर के आया था और आते ही मैंने पेटी बना दी।
बंदा आ गया। अरे बहुत टट्टी घर है।
तो यार टाइम आ गया है, मतलब इस मैच में मैंने एक भी बहाना नहीं दिया तो कैसे काम चलेगा, बहाना देना पड़ेगा। तो देखो मेरा बहाना यह है कि यार मैं बैरल रिलोड नहीं किया, सिर्फ 30 गोली बची होती है और 30 गोली से हर कोई कैसे पेल पाऊंगा इतना। ठीक है यार ये बहाना किसी काम का नहीं है, बेवकूफों की तरह मैं पहले ही डैमेज ले लेता हूं और मूर्खता की वजह से मैं ठिल जाता हूं। लेकिन हमारे भाई कतई खतरनाक तरीके से दोनों बंदों को पेलते हैं और मेरे को बचा लेते हैं। लेकिन टेंशन मत लो यार, आखिर में हम अपने टीममेट को बचाएंगे।
पीछे से बंदा आ गया, पीछे से बंदा आ गया। यहाँ पर है कहीं पे लेफ्ट में, वहीं है, वहीं कहीं पे है।
Enemies ahead!
अब हमारे पीछे से एक और बंदा मेरे ख्याल से तैर तूर के आ जाता है। और देखो मेरे ख्याल से ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि वो बंदा जो सांप बनाए ना वो हमारी असल में मदद कर जाएगा, और अगर वो बंदा पीछे जाके सांप नहीं बना होता तो ये मैच chicken करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता, बहुत ही ज्यादा मुश्किल। खैर फिलहाल मैं उस सांप को पेलने की कोशिश करता हूं, लेकिन और भी बंदे आ जाते हैं।
ज़्यादा दूर नहीं है बे, मीटर्स में होगा बस, तीस, तीस मीटर है।
अब मेरा नेट लगभग हर बार नहीं फटता और हर बार मेरे को दिल पे दर्द होता है इस बात के लेके। लेकिन इस मैच में बहुत ही अच्छा हुआ कि यार मेरा नेट नहीं फटा, क्योंकि नेट फटता वो सांप ठिल जाता और अगर सांप ठिल जाता तो ये chicken बहुत ही मुश्किल से होता। खैर वो एक अकेला सांप है और आगे से एक पूरी टीम आ रही है जिसमें टोटल 3 बंदे बैठे पड़े हैं।
और इस मैच में मैं अकेला बंदा नहीं होता जिसके नेट बहुत ही सस्ते होते हैं। आगे वाले टीम के तीनों के तीनों बंदे धक्का पेल करके यहाँ पे नेट डालते हैं। भाई हम में से कोई भी नहीं ढिलता। वैसे अगर हम में से एक बंदा भी ढिल जाता ना, chicken होना नामुमकिन टैप हो जाता। लेकिन वो लोग नेट करते हैं, मैं इधर उधर करता रहता हूं और जिंदा रहता हूं जैसे तैसे। और अब यार तैयार हो जाओ, क्योंकि वो जो बंदा पीछे सांप बना है ना, वो हमारी बहुत अच्छी तरीके से मदद करने वाला है। यहाँ पे पहले ये तीनों के तीनों बंदे हमको देख के बैठे थे, लेकिन पीछे एक सांप आता है तो उसको पेलने के लिए यहाँ से दो बंदे गायब हो जाते हैं, जिसके चलते यार मैं एक बंदा नॉक कर चुका हूं। अब बस दो ही बंदे बाकी हैं और हम जोन में भी आ चुके हैं, तो हाँ chicken होने वाला है।
ओपी।
और यार आखिरी बंदा बहुत ही ज्यादा फुर्तीला होता है, मतलब भाई पीछे सांप को पेलता है वो मेरे ख्याल से, उसके बाद भगते हुए आता है, भगते हुए आके हमारे भाई सीधा लेटते हैं और मेरे टीममेट को नॉक। लेकिन बात ये होती है कि यार वो गोली मेरे पे नहीं चलाता, उसके बाद वो गोली मेरे टीममेट पे चलाता रहता है और मैं आराम से आखिरी बंदे की पेटी बना देता हूं। अब देखो अगर वो सांप पीछे से गोली नहीं चलाता ना, तो ये तीनों बंदे इसी दीवार के पीछे रहते और यहाँ पे मुझे आने तक नहीं देते और chicken कहीं से भी नहीं होता। लेकिन यार वो सांप हमारी मदद कर जाता है। अजीब लग रहा है यार कि सांप की वजह से हम जीत गए, लेकिन यार chicken चुकन हो गया तो और क्या चाहिए जिंदगी में। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतने ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वो किल चोर और पेटी चोर बंदों के लिए लाइक पेलना मत भूलना यार, मतलब भाई की लूट चोरी करने की पूरी कोशिश थी और जिसने मेरी किल चोरी करी उसको शायद मैं पेल तक नहीं पाया इस मैच में। लेकिन यार अपने 27 किल हो जाते तो दुख थोड़ा सा कम हो गया है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और जाते जाते gaming घर ऐप को चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।